Dear students, welcome to the STP Computer Education. Students, आज की इस वीडियो में हमें CSS2 का chapter number nine meta data installation with beauty products dot com chapter को कंटेन करना है। स्टूडेंट्स अब हम लोगों को ब्यूटी प्रोडक्ट्स डॉट कॉम के ऊपर काम करना है। मीन्स जिस तरह से हमने अभी लास्ट प्रोजेक्ट किया था स्वीट शॉप डॉट कॉम मीन्स हमने अभी तक में स्वीट शॉप डॉट कॉम की वेबसाइट को तैयार किया था। मीन्स एक मिठाई की दुकान की वेबसाइट हमने बनाई थी और अब हमें क्या करना है, ब्यूटी प्रोडक्ट्स के दुकान की वेबसाइट को बनाना है। ओके तो चलिए इसके लिए हम जरा पहले डॉक्यूमेंटेशन कर लेते हैं। तो आपको याद होगा कि हमने जिस तरह से flower shop sorry sweet shop dot com के लिए डॉक्यूमेंटेशन करके उसका शॉर्टकट जो डेस्कटॉप पे रखा था, इसको तो मैं अभी डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि हमारा जो स्वीट शॉप जो स्वीट शॉप डॉट कॉम है हमारा, वो कंप्लीट हो गया है। ठीक है, आपको याद होगा हमने अपने स्वीट शॉप डॉट कॉम को कहाँ रखा था। मैंने तो अपने यहाँ देखिए लोकल डिस्क डी के अंदर वेब डेवलपमेंट के नाम का एक फ़ोल्डर बनाया था, आपको याद होगा, और इसमें एक सी एस एस प्रोजेक्ट्स करके एक फ़ोल्डर बनाया था और उसके अंदर स्वीट शॉप डॉट कॉम की फाइल्स हमने रखी थी। अब जहाँ स्वीट शॉप डॉट कॉम मैंने रखा है, यहीं पे मैं एक नया फ़ोल्डर बना लेता हूँ ब्यूटी प्रोडक्ट डॉट कॉम के नाम का। ठीक है, ब्यूटी प्रोडक्ट्स डॉट कॉम के नाम का देखिए मैंने यहाँ फ़ोल्डर बना लिया। अब हम जो भी फाइल सेव वगैरह करेंगे अपनी, वो इसी फ़ोल्डर में करेंगे। सो, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, राइट क्लिक करके इसको आपको डेस्कटॉप पे भेजना होगा, मीन्स इसका शॉर्टकट क्रिएट करना होगा ताकि आपको इसे ओपन करने में आसानी हो। ठीक है, तो देखिए ये मैंने शॉर्टकट ओपन कर लिया है। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, अपने नोटपैड एडिटर को ओपन कर लेता हूँ और इसके अंदर सभी काम को करेंगे। ठीक है, जो भी यहाँ फाइल होएगी कट कर देना आप, और उसके बाद आप यहाँ पे जो एच टी एम एल फोर का डॉक टाइप डिक्लेरेशन होता है और पूरा कंप्लीट स्ट्रक्चर जो होता है एच टी एम एल फोर का, वो मैं पहले यहाँ पे राइट कर देता हूँ। ओके, सो मैंने यहाँ पे एच टी एम एल फोर का कंप्लीट बेसिक स्ट्रक्चर राइट कर लिया है। ओके, सो यहाँ देखिए मैं टाइटल वगैरह दे देता हूँ होम पेज, क्योंकि मैं यहाँ पे पहले होम पेज ही बनाऊँगा, तो मैंने यहाँ पे होम पेज टाइटल दे दिया। और ये देखिए बॉडी, ओके देखिए मैंने बॉडी कहाँ पे स्टार्ट करके क्लोज़ कर दिया है, हेड टैग के अंदर। इसे मैं यहाँ से कट करता हूँ और यहाँ हेड जहाँ पे मेरा क्लोज़ है यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ओके, तो अभी ये हमारा एच टी एम एल फोर का कंप्लीट स्ट्रक्चर राइट हो चुका है। मैं इसे सेव कर लेता हूँ। आपको याद होगा हमने डेस्कटॉप पे एक फ़ोल्डर का शॉर्टकट रखा था, उसी शॉर्टकट में मैं इसे सेव कर दूँगा। ठीक है, तो देखिए ये रहा मेरा ब्यूटी प्रोडक्ट डॉट कॉम। इसको मैं ओपन करता हूँ और यहाँ पे इंडेक्स डॉट एच टी एम एल के नाम से इसको सेव कर देंगे। ओके, अभी हम क्या कर रहे हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट डॉट कॉम की वेबसाइट बना रहे हैं। ठीक है, अब जो है यहाँ पे देखिए, हमने यहाँ पे डॉक टाइप डिक्लेरेशन कौन सा यूज़ किया है, H T M L five का। तो हम क्या चाहते हैं कि जो मैंने यहाँ पे ये H T M L head title ये लिखा है, ये नीचे वाला डॉक टाइप, नीचे वाला जो डिक्लेरेशन हमने कर रखी है पूरा, जो बेसिक स्ट्रक्चर हमने राइट किया है, ये एच टी एम एल फोर का है। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि अगर हम doc type declaration H T M L five के शब्दों में कर रहे हैं तो हम अपने एच टी एम एल के बेसिक स्ट्रक्चर को एच टी एम एल फाइव में ही राइट करें। तो जरा देखिए, इस स्ट्रक्चर को आपको कंप्लीट करना होगा एच टी एम एल फाइव में, तब आप कहोगे कि जो हमने ये स्ट्रक्चर राइट किया है एच टी एम एल का, वो एच टी एम एल फाइव का है। अभी तो हम इसे एच टी एम एल फोर कहेंगे, लेकिन जब हम इसको कंप्लीट कर लेंगे तो ये एच टी एम एल फाइव बन जाएगा। ठीक है, तो इसको कंप्लीट करने के लिए आपको एक टैग पढ़ना होगा जिसका नाम है मेटा टैग। ठीक है, तो जो यहाँ देखिए मेटा डेटा इंस्टॉलेशन मीन्स आपको मेटा टैग अगर आप अपने एच टी एम एल पेज में लगाते हो तो उसी को कहा जाता है मेटा डेटा इंस्टॉलेशन। ठीक है, इसके अंदर जो देखिए क्या होता है, फाइव टू सिक्स टाइप्स के मेटा डेटा इंस्टॉलेशन की जाती है जो कि कंपलसरी होती है एक तरीके से, और, और भी कई सारी मेटा डेटा इंस्टॉलेशन आपको सीखनी है आगे चल के। मैं आपको पहले ही ये बात बता दूं, अगर आप अपने एच टी एम एल पेज में मेटा टैग लगा के इंस्टॉलेशन करते हो तो जो आपकी वेबसाइट होएगी वो गूगल या किसी भी सर्च इंजन के अंदर टॉप रैंक पे आपको शो करेगी, मीन्स वो सर्च में आपकी वेबसाइट आएगी। अगर आप मेटा डेटा इंस्टॉलेशन नहीं करोगे तो जो आपकी वेबसाइट है वो सर्च में नहीं आएगी। आप एक तरीके से ये समझ लीजिए कि आज मैं आपको एक एस ई ओ का चैप्टर सिखा रहा हूँ, मीन्स सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का चैप्टर। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आता है यहाँ पे लैंग्वेज इंस्टॉलेशन। इसका मतलब ये होता है कि आपका जो वेबसाइट है वो सर्वर को ये बताती है कि हमने जो कोडिंग करी है उस वेब पे वेबसाइट को बनाने के लिए वो किस लैंग्वेज में आपने करी है। सो ज़रा आप यहाँ पे देखिए, जो हमने यहाँ पे एच टी एम एल से जो भी यहाँ राइट किया है, अब ये किस लैंग्वेज में माना जाएगा। देखिए, जब भी हम एच टी एम एल की कोडिंग करते हैं तो यहाँ पे क्या करते हैं, सिर्फ इंग्लिश यूएस लैंग्वेज को, मीन्स यूनाइटेड स्टेट लैंग्वेज को हम यहाँ पे फॉलो करते हैं। अब जैसा कि जो देखिए, आपने कई सारे एट्रीब्यूट पढ़े होंगे एच टी एम एल के अंदर, जैसे कि आपने देखिए ये पढ़ा था कलर, ओके, देखिए आपने ये कलर पढ़ा था और इसमें स्पेलिंग देखिए C O L O R means जो ये स्पेलिंग है कलर की ये यूनाइटेड स्टेट में यूज़ की जाती है। लेकिन हम अपने इंडिया के अंदर या अदर इंग्लिश में आप कलर की स्पेलिंग क्या लिखते हो? C O L O U R colour की स्पेलिंग ये लिखते हैं हम लोग, ठीक है? तो इसका मतलब ये है कि जो भी आपने एच टी एम एल से यहाँ पे राइट किया है, जो एच टी एम एल के टैग बनाए गए हैं वो किसमें बनाए हैं? इंग्लिश यू एस में, मीन्स इंग्लिश के यूनाइटेड स्टेट शब्दों में, मीन्स यूनाइटेड स्टेट की इंग्लिश में आपको जो ये एच टी एम एल है इसे बनाया गया है। तो आपको यहाँ डिफाइन करना होगा कि जो हमने एच टी एम एल यहाँ पे राइट किया है वो H T M L United State की इंग्लिश में लिखा गया है। तो उसको करने के लिए आप क्या करोगे, देखो जहाँ हेड टैग स्टार्ट हो रहा है मीन्स टाइटल से पहले आप क्या करोगे, मेटा टैग ऐसे लगाओगे और इसके अंदर एट्रीब्यूट लगाओगे आप lang attribute means language attribute, और यहाँ डिफाइन कर दोगे आपने इंग्लिश लैंग्वेज यूज़ करी है कहाँ की, यूएस की, मीन्स आप यहाँ पे कैपिटल लेटर्स में यूएस को राइट कर दोगे, जिससे कि ये डिफाइन हो जाएगा जो आपने यहाँ एच टी एम एल में कोडिंग करी है वो इंग्लिश लैंग्वेज में की है, वो भी यूनाइटेड स्टेट की इंग्लिश लैंग्वेज में। ओके, ये तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा लैंग्वेज इंस्टॉलेशन। अब ज़रा सीखते हैं character set installation, characters installation. इसका मतलब ये है कि आपको सर्वर, जब आप ये वेबसाइट को अपलोड करते हो तो आपको सर्वर को बताना होता है कि जो आपने यहाँ कोडिंग करी है उस कोडिंग में आपने कौन-कौन से कैरेक्टर्स को यहाँ पे इंसर्ट किया है। तो हालांकि आपके जो कैरेक्टर्स होते हैं वो थ्री टाइप्स के होते हैं। पहला होता है आपका न्यूमेरिक, जिसमें वन टू थ्री आप लिखते हो। दूसरा होता है अल्फ़ाबेटिक, जिसमें आप ए बी सी डी लिख सकते हो। और तीसरा होता है अल्फ़ा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स, जिसके अंदर हम सिंबल्स वगैरह को राइट करते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। तो अब आप देखिए ज़रा, आप इसके अंदर अपनी कोडिंग में आप वन टू थ्री भी यूज़ करते हो, नंबर भी यूज़ करते हो, अल्फ़ाबेट भी यूज़ करते हो और सिंबल्स का भी आप यूज़ करते हो। जैसे कि अभी देख लो, अगर आप इमेज टैग लगाओगे उसमें विड्थ आप एट्रीब्यूट लगाते हो तो उसमें आप नंबर कैसे पास करते हो, इस तरह से नंबर में पास करते हो। और टेक्स्ट तो आपको दिख ही रहा है यहाँ पे। और रह गई बात सिंबल की, तो सिंबल के सिंबल तो आपने स्टार्टिंग में ही देखो यूज़ कर लिया है। इसका मतलब ये है कि आप अपने एच टी एम एल के अंदर तीनों कैरेक्टर सेट का यूज़ कर रहे हो, मीन्स तीनों कैरेक्टर्स का यूज़ कर रहे हो। तो इसको डिफाइन करने के लिए एक वैल्यू बनाई गई है जिसे बोला गया है यू टी एफ एट। तो आप देखो यहाँ पे किस तरह से कैरेक्टर को डिफाइन करोगे। देखो आप लगाओगे मेटा टैग, ओके, और इसमें आप एट्रीब्यूट दोगे कैर सेट, ठीक है, कैरेक्टर सेट, और यहाँ बताओगे आपने किस भाषा में मीन्स कौन कौन से कैरेक्टर्स यहाँ पे यूज़ किए हैं। तो इन तीनों कैरेक्टर को बताने के लिए आप यहाँ पे राइट करोगे U T F eight character code, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये यू टी एफ एट लिखने का मतलब ही यही है कि आपने इन तीनों का, तीनों कैरेक्टर्स का यूज़ किया है। कौन से तीनों कैरेक्टर्स का? नंबर, अल्फ़ाबेट्स और सिंबल्स का। ओके, सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। ये लैंग्वेज आपने डिफाइन कर दी मेटा टैग से और मेटा टैग से कैरेक्टर सेट। आप जो यहाँ पे ये मेटा टैग आप डिफाइन कर रहे हो ना, अगर मैं अभी इसे सेव करके रन करूँ तो आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा, क्योंकि ये मेटा टैग जो है ये इंटरनली वर्क करते हैं, ठीक है, ये आपको दिखाई ही नहीं देंगे, बस ये इंटरनली वर्क करेंगे, ठीक है। सो अगला हम मेटा टैग देखते हैं, क्या है अगला? कीवर्ड्स Installation. मीन्स अब कीवर्ड्स क्या होते हैं, जैसे कि अगर आपको मेरी वेबसाइट सर्च करनी होती है तो आप क्या सर्च करते हैं? S T P computer education, तो वो क्या हो गया? कीवर्ड हो गया। अगर आपको कोई कार्टून देखना है तो आप उस कार्टून का नाम लिखोगे तो वो नाम क्या हो गया? कीवर्ड हो गया, तो उसी को कीवर्ड्स बोल, बोला जाता है, ठीक है। अब देखो इसे आप कैसे इंस्टॉल करोगे कीवर्ड को। ये देखो, सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ पे मेटा नेम दोगे, ठीक है, मेटा टैग लगाओगे, इसमें नेम एट्रीब्यूट दोगे, ठीक है। ओके सॉरी, देखो मैं डिस्क्रिप्शन पे आ गया, यहाँ था हमारा कीवर्ड Installation. मेटा का आप टैग स्टार्ट करना है आपको, फिर नेम में कीवर्ड्स को राइट कर लेना है, ठीक है। इससे ये साबित हो जाएगा कि जो मेटा आप यूज़ कर रहे हो वो कीवर्ड्स को डालने के लिए यूज़ कर रहे हो। उसके बाद आप कंटेंट एट्रीब्यूट दोगे और उसके अंदर आप उन कीवर्ड्स का नाम लिखोगे जो कि आपको लगता है कि यूज़र इन कीवर्ड्स को डालेगा तो क्या होगा, उससे कि हमारी जो वेबसाइट होगी वो उसके सामने प्रस्तुत हो जाएगी। जैसे कि अभी हम कौन सा प्रोडक्ट बना रहे हैं, मीन्स कौन सी वेबसाइट बना रहे हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट्स डॉट कॉम। तो ब्यूटी प्रोडक्ट्स के अंदर जो देखिए यूज़र क्या क्या टाइप कर सकता है, या तो वो टाइप करेगा ब्यूटी प्रोडक्ट्स, तो हमने यहाँ पे कंटेंट में क्या डिफाइन कर दिया, ब्यूटी प्रोडक्ट्स। वो प्रोडक्ट्स दिखाई डिफाइन कर सकता है, बोल सकता है, मीन्स गूगल में सर्च कर सकता है प्रोडक्ट, या फिर वो सीधा ये भी सर्च कर सकता है ब्यूटी प्रोडक्ट डॉट कॉम। तो देखिए हमने क्या किया यहाँ पे कंटेंट में ब्यूटी प्रोडक्ट डॉट कॉम को भी यहाँ पे राइट कर दिया है, ठीक है। चलिए मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने मेटा को स्टार्ट किया, इसके अंदर मैं लगाता हूँ नेम एट्रीब्यूट और इसमें राइट कर देता हूँ कीवर्ड्स, ठीक है। इससे तो ये डिफाइन हो गया कि जो ये मेटा है वो कीवर्ड्स के लिए यूज़ हो रहा है अभी। अब यहाँ पे आप कंटेंट डिफाइन कर दो, ठीक है, और यहाँ पे आपको कैपिटल लेटर्स में उन सभी कीवर्ड्स को लिखना है जो कि यूज़र एक आपकी वेबसाइट को ढूंढने के लिए सर्च करता है, मीन्स ढूंढने के लिए टाइप करता है। जैसे कि आपकी ब्यूटी प्रोडक्ट है तो आप यहाँ लिख दो ब्यूटी प्रोडक्ट, ठीक है, मैंने राइट कर दिया। फिर आपको क्या करना है, एक कॉमा देना है, फिर स्पेस दे करके फिर आपने लिखना है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ ब्यूटी प्रोडक्ट्स डॉट कॉम ठीक है तो इस तरह से आपने कीवर्ड्स को राइट करना है। और आपको ये बात याद रहे कि इसमें आप ज़रा सी भी गलती नहीं करेंगे। जिस तरह से मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ उसी तरह से आपको लिखना है, क्योंकि अगर आप ज़रा सी भी यहाँ गलती करोगे तो ये कीवर्ड्स आपके वर्क नहीं करेंगे। और मैं आपको एक बात ये भी बता दूँ कि अगर आपने ये सब मेटा टैग लगा रखा है और आप चाहते हो कि आज ही आपने होस्टिंग करी, मीन्स आपने अपनी वेबसाइट को आज ही अपलोड किया और आप सोच रहे हो कि आज की डेट में आपकी वेबसाइट सर्च में आ जाए, तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि एसईओ होने में या फिर वेबसाइट को रैंक करने में थोड़ा समय लगता है, उसमें टाइम लगता है, हफ्ता या दो हफ्ता या महीने भी कई कई लग जाते हैं। ठीक है, सो आई थिंक समझ में आ गया होगा आपको मेटा टैग का क्या यूज़ होता है, मीन्स कीवर्ड्स के अंदर। ठीक है, अगला है आपका meta description, means description installation. आपको अपने पेज में डिस्क्रिप्शन इंस्टॉल करना है। अब वो डिस्क्रिप्शन क्या होता है जरा मैं आपको वो दिखा देता हूँ। अभी देखिए मैंने यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ S T P computer education. ठीक है, देखिए मैंने S T P computer education search किया तो यहाँ देखो आपको जो हमारी वेबसाइट का जो भी होगा यहाँ पे प्रस्तुत हो जाएगा। ठीक है, अब जो यहाँ देखिए, यहाँ देखो नीचे लिखा आ रहा है admin Amit Kumar, S T P computer education is providing a free basic computer course, join us now. ठीक है, ये सारी चीज़ जो आपको दिख रही है यहाँ पे, ये सभी चीज़ को दिखाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन लगाओगे। ठीक है, अगर मैं अभी आपको यहाँ पे दिखाऊं अपनी वेबसाइट को जब मैं ओपन करूँगा और अगर मैं उसकी कोडिंग अगर आपको दिखाऊं तो मैंने क्या किया है, उसमें मेटा टैग लगाया है और डिस्क्रिप्शन के अंदर ये वैल्यू पास कर दी है जो कि यहाँ पे आपको नीचे दिखाई दे रही है। जो मैं आपको दिखाई देता हूँ, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ठीक है, तो देखिए ये ओपन हो गया। अब मैं आपको इसकी कोडिंग दिखाता हूँ। आपको कोडिंग दिखा देखने के लिए क्या करना होगा, राइट क्लिक करना होगा कहीं भी, जैसे जैसे यहाँ राइट क्लिक कर दो मैं, या फिर कहीं भी आप राइट कर लेना, राइट क्लिक कर लेना। ठीक है, और फिर आपको क्या करना है, उसमें आपको एक कंट्रोल you का ऑप्शन दिखेगा। ये देखो व्यू पेज सोर्स दिख रहा है आपको, इसमें क्लिक कर लेना। ठीक है, जिससे कि आपको कोडिंग जो है वो दिखने लग जाएगी। ये देखिए दिख रही है, मैं थोड़ा जूम करता हूँ इसे, और यहाँ देखिए आपको मेटा टैग दिख रहे हैं काफ़ी सारे। ये देखो, ये देखो, मेटा नेम डिस्क्रिप्शन ये देखिए, ये लगा हुआ है मेटा नेम डिस्क्रिप्शन और यहाँ देखो कंटेंट में मैंने क्या डिफाइन कर रखा है, वही चीज़ है। Admin Amit Kumar S T P computer education is providing free basic computer course ये देखो, ये सारी चीज़ जो जो चीज़ मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करी थी, ये सारी की सारी कंटेंट जब मेरे वेबसाइट जब सर्च हुआ है तो वहाँ पे नीचे आपको प्रस्तुत होगा, ठीक है? तो अब अगर आप दिखाना चाहते हैं इस तरह से तो आपको क्या करना होगा, अपने वेब पेज में आपको डिस्क्रिप्शन को इंस्टॉल करना होगा। तो कैसे होगा? मेटा टैग के थ्रू। तो आप यहाँ लगाओ मेटा, ठीक है? और यहाँ पे पहले नेम दे दो, किसके लिए है ये? डिस्क्रिप्शन के लिए, ठीक है? तो आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन को राइट कर लोगे, ठीक है? ये देखो जैसे यहाँ पे है ना डिस्क्रिप्शन, मैं यहीं से इसे कॉपी कर लेता हूँ, बाकी यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है? उसके बाद आप कंटेंट दे दो, जो भी कंटेंट आप लिखना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में उसको आप यहाँ पे लिख लोगे, ठीक है? तो जैसे कि यहाँ से मैं देख लेता हूँ, ये देखिए यहाँ पे मैंने कंटेंट लिख रखा है, India's largest beauty shop, you can purchase any beauty products with our websites, ठीक है? इसको मैं कर देता हूँ यहाँ से कॉपी और यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है? सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आपको यूज़ करना है, ओके डन। तो देखिए आपने तीन मेटा टैग अभी सीख लिए। पहला मेटा टैग से लैंग्वेज को इंस्टॉल करना, दूसरा कैरेक्टर्स को इंस्टॉल करना, तीसरा कीवर्ड्स को डालना कि आपकी जो वेबसाइट है वो सर्च में आ सके, चौथा आपने सीखा डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन से आप क्या कर सकोगे कि जब आपकी वेबसाइट गूगल सर्च होगी तो उसके नीचे आपका छोटा सा एक लाइन वहाँ पे दिखाई देगा, जो भी आप डिस्क्रिप्शन में डालोगे वो आपको प्रस्तुत होगा, ठीक है। अब जरा आपको यहाँ पे मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ। जब मैंने ये S T P computer education search किया तो जरा देखो यहाँ पे उसके सारे मेन्यूज़ आ रहे हैं, login, online admission, examination list, privacy policy, ये सारी चीज़ें आ रही है ना। अब ये क्यों आ रही है? क्योंकि मैंने अपने जो मैंने नैव बनाया था, जो मेन्यू बनाया था, उसे नैव टैग में रखा था, ठीक है। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि हर एक जो भी आप डॉक्यूमेंटेशन करो सही तरह से करो। आपके जो ऊपर वाला भाग होता है हेडर, उसे हेडर में रखो, जो मेन्यू बनाते हैं उसे नैव में रखो, और जो सेक्शन होता है तो सेक्शन टैग में रखो, और जो फुटर है उसे फुटर टैग में ही बनाओ। इससे क्या होता है कि ये बहुत ही ज़्यादा एस ई ओ कंफर्टेबल होते हैं, ठीक है। मीन्स अगर आप सही तरीके से अच्छे से हर एक रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करके कोडिंग करते हो तो जो आपकी वेबसाइट है वो सर्च में ज़रूर आएगी, ओके। तो देखिए जिस तरह से ये आ रही है, इसी तरह से जो भी आप बनाओगे वो भी आपकी वेबसाइट आएगी। ये नहीं है कि तुरंत एक ही दिन में आ जाएगी, लेकिन उसमें लगेगा टाइम, मीन्स आपको वन से टू वीक लग जाएगा, आपकी सर्च में वेबसाइट ज़रूर ही आ जाएगी, ओके। तो चलिए ज़रा सीख लेते हैं आगे कौन सा इंस्टॉलेशन है।
ऑथर Installation. ऑथर Installation क्यों करते हैं? अब जैसे मैं आपको बताता हूँ, ये ज़रा मेरा एस टी पी कंप्यूटर एजुकेशन या फिर आप यहाँ पे मैं दूसरा कुछ सर्च कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ टाइप कर लेता हूँ कि जैसे आपका क्या है ना कि आप कुछ एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है, लेकिन आपको वो कंटेंट कहीं से मिल नहीं रहा। जैसे आप चाहते हो या फिर आप आर्टिकल लिख रहे हो किसी भी चीज़ के ऊपर, जैसे मैं देखता हूँ, मैं कंप्यूटर के ऊपर आर्टिकल यहाँ लिखता हूँ, तो आप यहाँ क्या सर्च करोगे, कंप्यूटर आप सर्च करते हो और आपको कंप्यूटर की कुछ नॉलेज चाहिए, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ कंप्यूटर लिया और यहाँ देखो विकीपीडिया आ रहा है कंप्यूटर का, मैंने इसे ओपन किया और मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर का जो कंटेंट है उसे कॉपी करके अपनी वेबसाइट में पेस्ट कर लूँगा। जैसे ये सब देख रहे हैं ना आप, मैं क्या करूँगा, इसे कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से ऐसे, ठीक है, और अपने वेबसाइट में ले जाके पेस्ट करके वेबसाइट को कर दूँगा होस्ट, मीन्स इंटरनेट पे डाल दूँगा। उससे होगा क्या, अब देखो मैंने क्या किया, ये जहाँ से ये कंटेंट जो लिया ना, ये मैंने, ये मेरे कंटेंट नहीं है, ये कंटेंट किसका था, इस विकीपीडिया का, ठीक है। तो अगर विकीपीडिया की वेबसाइट के अंदर, उसके अंदर अगर उसने मेटा ऑथर डिफाइन कर रखा होगा, ठीक है, अगर उसने ये साबित लिखा होगा, ये उसने क्लियर कर दिया होगा जो भी कंटेंट है उसका ऑथर कौन है, विकीपीडिया डॉट कॉम। जैसे हम, हमारा तो अभी यहाँ ब्यूटी प्रोडक्ट है, तो हमने यहाँ पे मेटा नेम ऑथर लिखा है और कंटेंट में ब्यूटी प्रोडक्ट्स डॉट कॉम लिखा है। और जो विकीपीडिया होगा, विकीपीडिया ने भी लिखा होगा मेटा नेम ऑथर और कंटेंट में विकीपीडिया डॉट कॉम, ठीक है। सो इससे क्या होगा कि जब मैं इसका कंटेंट कॉपी करूँगा अपने वेबसाइट में, तो होगा ये कि ये मेरे पे कॉपीराइट क्लेम कर सकता है, ठीक है, मीन्स ये मेरे वेबसाइट पे कॉपीराइट लगा सकता है और फिर मेरे वेबसाइट पे कभी भी एड्स जो हैं नहीं आएंगी और हमारी वेबसाइट पे लग जाएगा एक कॉपीराइट, ठीक है। मीन्स अगर आप अपनी वेबसाइट में ऑथर मेटा Installation कर लेते हैं तो क्या होगा, आपके कंटेंट के कोई भी चुरा नहीं सकता। अगर कोई चोरी करेगा तो आप उससे, उस पर कॉपीराइट क्लेम कर सकते हो, ठीक है। तो आप इसी तरह से यूज़ कर लो इस मेटा ऑथर को, ठीक है। मैं यहीं से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे आप पेस्ट कर देता हूँ इसके अंदर। देखो मेटा नेम ऑथर, यहाँ से जो डुअल कोट्स हैं उसको सही कर लेता हूँ मैं, ठीक है। और कंटेंट में आप डाल देना आपका domain name beauty products dot com, ठीक है। सो I think आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही होगी आपको समझने में तो, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम सी एस एस थ्री में आगे चल के पी एच पी वगैरह के अंदर भी इसको और अच्छे से और डी-, डीपली हम इसे सीखेंगे, ठीक है।
अब हमारे पास लास्ट ये लास्ट रह गया है कंटेंट अरेंजमेंट Installation ठीक है? इसका जो यूज़ है, आप जब सी एस एस थ्री सीखोगे तो उसमें अच्छे से आपको समझ में आएगा, क्योंकि अभी तक आपने जितनी भी वेबसाइट बनाई है, वो सभी की सभी रिस्पॉन्सिव नहीं है। रिस्पॉन्सिव का मतलब ये होता है कि जैसे कि अगर अभी जो भी आपने वेबसाइट बनाई है, वो अपने सिस्टम के अकॉर्डिंगली बनाई है, सिस्टम के सिस्टम के लिए बनाई है। मीन्स आपका जैसे सिस्टम की विड्थ है स्क्रीन की one three six six pixel तो आपने भी वही डाला होगा। लेकिन मेरे मोबाइल की स्क्रीन साइज़ तो कुछ और है। अगर जब मैं जो भी आपने वेबसाइट अभी तक बनाई है, उस वेबसाइट को अगर आप फ़ोन में खोलोगे तो वो बिखरी, बिखर जाएगी पूरी, सही से दिखेगी नहीं। तो उसी को अरेंज करने के लिए हम यूज़ करते हैं मेटा नेम व्यू पोर्ट को। ठीक है, मीन्स कंटेंट अरेंजमेंट Installation करते हैं, मीन्स मेटा नेम व्यू पोर्ट वाले को। ओके, जब आप इसे इंस्टॉल कर लेते हो, ठीक है, अगर आप इसे इंस्टॉल कर लोगे तो क्या होगा कि जो भी आपका कंटेंट होगा वो सही तरह से अरेंज होके आएगा। लेकिन उसके लिए भी कोडिंग आपको सी एस एस थ्री या फिर मीडिया क्वेरी का उसमें यूज़ करना पड़ेगा, तभी आएगा, वरना ये भी आपका काम नहीं करने वाला है। ठीक है, सो फ़िलहाल के लिए अभी हम इसको स्किप कर देते हैं, छोड़ देते हैं। जब हम बूटस्ट्रैप या सी एस एस थ्री सीखेंगे, सी एस एस थ्री, तब हम इसका यूज़ करेंगे। बाकी आप क्या करो, इसको कॉपी करके पेस्ट कर सकते हो। बाकी मैं आपको ये समझा भी देता हूँ फ़िलहाल, कोई बात नहीं, अभी हम इसे कर लेते हैं। देखो समझो यहाँ पे क्या लिखा है, meta name view port. View port का मतलब अलग-अलग डिवाइस पे जो हमारी वेबसाइट है वो सही तरीके से ओपन हो, इसलिए हम यहाँ पे व्यू पोर्ट को डिफाइन करते हैं। कंटेंट में हमने देखो एक एट्रीब्यूट लगा रखा है जिसका नाम क्या है, विड्थ एट्रीब्यूट। तो विड्थ में क्या है, यहाँ पे क्या लिखा है, डिवाइस विड्थ। मतलब कि क्या कहता है, जब आपकी वेबसाइट जिस भी डिवाइस पे खुलेगी, जैसे कि ये वेबसाइट है वो आपके मोबाइल पे ओपन हुई, तो क्या होगा, मोबाइल की जो भी विड्थ होगी वो विड्थ आपके यहाँ पे शो हो जाएगी। ये विड्थ आप देख रहे हो ना, डिवाइस विड्थ। डिवाइस विड्थ का मतलब ही यही होता है कि जिसमें आपकी, जिस डिवाइस में आपकी वेबसाइट ओपन हुई उस डिवाइस की विड्थ यहाँ पे प्रस्तुत हो जाएगी, जिससे कि इसको पता चल जाएगा कि ये किस डिवाइस में ओपन हो रहा है, मोबाइल में ओपन हो रहा है, टैबलेट में ओपन हो रहा है या फिर लैपटॉप में ओपन हो, ओपन हो रहा है। ठीक है, इनिशियल स्केल 1.0 क्या है, अगर मोबाइल में ओपन हो रहा है तो वो जूम, मतलब जैसे टच के लिए ये यूज़ होता है इनिशियल स्केल, मीन्स जो टच सेंसर्स हैं वो किस तरह से कितनी स्पीडली वर्क कर रहे हैं वो यहाँ पे ये डिफाइन करने का काम करता है। ओके, सो आई थिंक समझ में आ ही गया होगा आपको, ठीक है, कि किस तरह से मेटा Installation वगैरह किया जाता है यहाँ पे। ओके, ठीक है, so thanks for watching our video, have a nice day.